नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जूनियर सुपरटेट के साइंस के सिलेबस के अकॉर्डिंग हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो आज से हमारा नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है और इसमें टोटल आपके जो प्रश्न है वो संख्या प्रश्नों की तीस है। वो सभी प्रश्न हम आज के इसी पहले जो पार्ट है, इसका कोई पार्ट नहीं होगा, इसी में जो है वो देखेंगे। तो चैप्टर का नाम है वायु गुण संघटन आवश्यकता उपयोगिता ओजोन परत हरित ग्रह प्रभाव, ये आपका जो है वो चैप्टर है। तो सभी पर आधारित दो से तीन, चार से पांच ऐसे ही टाइप के क्वेश्चन है। तो टोटल आज के इस पार्ट में हम तीस प्रश्न देखेंगे। इससे पहले हमने जो प्रश्न देखा था, साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो मिल जाएगा, जिसमें प्रकाश, प्रकाश तंत्र, वो सभी प्रश्न जो है वो आपके चल रहे थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे प्रश्न। सबसे पहले वायु पर आधारित प्रश्न देखेंगे हम। पहला प्रश्न है कि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा जो है वो होती है। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। उत्तर की बात करते हैं option A B C D में, तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है zero point zero three percentage. A वाला आपका ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी प्रकार और भी परसेंटेज है, जैसे नाइट्रोजन का 78% समथिंग, ऑक्सीजन का 20.95% भी लिखा रहता है, 21% भी लिखा रहता है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही आपको टिक करना है, तो ये सभी आपको पता होना चाहिए। दूसरा प्रश्न कह रहा है कि वायु जो है वो कई गैसों का मिश्रण है। आयतन के अनुसार वायु में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अतिरिक्त उपस्थित अन्य गैसें जैसे कि carbon dioxide, methane, argon, ozone और जलवाष्प की सम्मिलित परसेंटेज जो है वो लगभग कितनी होती है, बताइए। 0.1%, 1%, 21% या 78%। यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन को अलग कर दिया है, ऑक्सीजन को अलग कर दिया है, तो ये दो तो आपके हट जाएंगे क्योंकि नाइट्रोजन का परसेंटेज मैंने आपको बताया तो 78 वाला भी ऑप्शन कट जाएगा, ऑक्सीजन का 28 1 वाला भी कट जाएगा। बाकी सभी अगर गैसें हैं, इन सभी को मिलाकर परसेंटेज की बात करें तो 0.1 तो नहीं होगा क्योंकि और गैसें मिलाकर ज्यादा हो जाती है, तो आपका लगभग लगभग बी वाला ऑप्शन 1% जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वायु में नाइट्रोजन गैस का परसेंटेज कितना होता है। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, अभी मैंने आपको बताया भी था। तो तीसरा ही का यह बी वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि 78% जो है वो होता है। अगला यहाँ पर टॉपिक है ओजोन परत। उस टॉपिक पर आधारित उतने ही प्रश्न थे। ओजोन परत पर आधारित चौथा नंबर प्रश्न है कि ओजोन है ऑक्सीजन का एक यौगिक है, एक अपर रूप है, एक समावयव है या फिर एक समस्थानिक है। बताइए ओजोन इनमें से क्या है। आंसर की बात करते हैं, चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। तो ओजोन जो है वो ऑक्सीजन का एक अपर रूप होता है, बी वाला आपका ऑप्शन जो है वो सही होगा। और ओजोन जो है अगर इसकी थोड़ा सा बात करें तो ओजोन आपका O3 करके हम इसे लिखते हैं। ओजोन O3 जो है ये ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली जो है वो गैस होती है। वायुमंडल में अगर बात करें तो बहुत कम मात्रा में होती है, लगभग 0.02 परसेंटेज।
समुद्र तट से अगर बात करें तो 30 से लेकर के 32 किलोमीटर की ऊंचाई जो है ना, इस पर इसकी सांद्रता जो है वो अधिक होती है। और इसकी विशेषता के तौर पर बात करें तो तीखे गंध वाली अत्यंत विषैली गैस जो है ये होती है। अगला देखते हैं पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या से प्रदूषक ओजोन परत के अपक्षय के लिए उत्तरदायी है? तो बताइए, तो जो ओजोन परत का क्षरण हो रहा है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण हो रहा है, अम्लीय वर्षा, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड। कौन सा सही होगा इन चारों ऑप्शन में से? आंसर की बात करते हैं तो आपका ए वाला ऑप्शन यानी कि सीएफसी आपका सही हो जाएगा, जिसे हम कहते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन। रेफ्रिजरेटर आप देखेंगे अधिकतर पूछा जाता है कौन सी गैस भरी रहती है, तो यही जो है वो होती है। ये आपकी ओजोन जो परत है उसके नष्ट होने का प्रमुख कारण जो है वो होती है। और रेफ्रिजरेटर के अलावा जैसे एयर कंडीशनर है, उन सब में भी आपकी ये सीएफसी का यूज होता है। तो ये सारी चीजें आपकी होंगी। छठा प्रश्न देखते हैं, ओजोन सतह का संरक्षण संबंधी अंतरराष्ट्रीय दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? बताइए, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। पर्यावरण के अधिकतर जहां भी प्रश्न पूछे जाते हैं ना, जैसे यूपी टेट में, तो वहां पर ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है। बताइए, 16 सितंबर, 4 जुलाई, 23 जनवरी, 1 मई, कौन सा जो है आपका सही होगा? तो आंसर की बात करते हैं, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा? तो आपका 16 सितंबर आपका जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस आप कह सकते हैं, या ओजोन सतह के संरक्षण संबंधी अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को जो है वो मनाया जाता है। साथ ही साथ आपको ये भी पता अवश्य होना चाहिए कि इस 2020 में इसकी थीम जो है वो क्या थी। तो 2020 में इसकी थीम थी जीवन के लिए ओजोन। क्या थीम थी? जीवन के लिए ओजोन। ये जो है इसकी थीम थी 2020 की। और जो एग्जाम आप देते हैं ना उनमें पूछी जा सकती है। बाकी इसी में जो आपका पहला कॉमन पेपर है ना, सामान्य ज्ञान समसामयिक घटनाएं, वहां पर भी जो है वो पूछा जा सकता है। सातवां प्रश्न है, इनमें से किसका ओजोन द्वारा ऑक्सीकरण नहीं हो सकता? चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। इसका ओजोन के द्वारा ऑक्सीकरण जो है वो नहीं हो सकता। आंसर की बात करते हैं, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तो आपका KMnO4 जो है वो सही हो जाएगा। KMnO4 जो है इसका ऑक्सीकरण जो है वो नहीं हो सकता। आठवां प्रश्न कह रहा है ओजोन परत जीवों के लिए लाभदायक है क्योंकि, चार ऑप्शन है। पहला कह रहा है कि ये ऑक्सीजन के स्रोत की तरह काम करता है, दूसरा ये पृथ्वी के तापमान को कायम रखता है, तीसरा ये पृथ्वी के नाइट्रोजन चक्र को कायम रखता है और चौथा ये सूर्य के हानिकारक पराबैंगनी किरणों से रक्षा करता है। तो ओजोन परत जीवों के लिए लाभदायक है क्योंकि, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि सूर्य की जो हानिकारक पराबैंगनी किरणें होती है ना, उनसे रक्षा का कार्य जो है ये करता है। अगला देखते हैं नवा प्रश्न कि ओजोन जो परत है उसमें छेद के लिए उत्तरदायी प्रदूषक जो है वो कौन सा है। अभी मैंने बताया भी था उसकी शॉर्ट फॉर्म के तौर पर, वहां पर ऊपर जो प्रश्न आया था ना वहां पर फुल फॉर्म के तौर पर लिखा था। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आसान सा प्रश्न है, सीएफसी आपका यहाँ पर भी सही हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यही जो है मुख्य उत्तरदायी है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा जो पदार्थ है जो ओजोन क्षयकारी नहीं है, यानी कि ओजोन को नष्ट जो है वो नहीं करता है। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी सभी लोग कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम आपको जो भी सारी चीजें कोर्स में उसके अकॉर्डिंग जो है वो प्रोवाइड कराते रहें। तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य करते रहिएगा। तो कौन सा पदार्थ ओजोन को के लिए क्षयकारी नहीं है? आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो सोडियम सिलिकेट आपका जो है वो सही हो जाएगा, जो कि ओजोन को जो है वो किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं पहुंचाता है। थोड़ा सा अगर बात करें सोडियम, सोडियम सिलिकेट के बारे में, तो सोडियम सिलिकेट का सूत्र जो है वो होता है N A two S I O three, ये जो है इसका सूत्र होता है। इसका निर्माण किससे होता है? तो इसका निर्माण रेत और सोडियम कार्बोनेट, जिसको हम सोडा ऐश कहते हैं ना, उसको पिघला कर किया जाता है। और एक पॉइंट और इसके बारे में वो ये कि इसका औद्योगिक नाम क्या होता है, तो वाटर ग्लास होता है। क्या होता है? वाटर ग्लास होता है। कई बार डायरेक्ट पूछ लिया जाता है ना वाटर ग्लास किसका नाम है, इसलिए पता होना चाहिए आपको। अगला प्रश्न देखते हैं ग्यारह नंबर की, समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है, बताइए किसके द्वारा किया जाता है, कौन सा इनमें से सही होगा। समताप जो मंडल होता है ना उसमें ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है, किसके द्वारा? उत्तर की बात करते हैं तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के द्वारा जो है वो किया जाता है। बी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, जो हम कोर्स में देख रहे हैं वो आपका जो वायु, सबसे पहला टॉपिक था ना, वायु में अंतर्गत अगर देखेंगे तो वायु में गुण, संगठन, आवश्यकता, उपयोगिता, ये सारी चीजें थी जो हमने देख ली है। अब हमारा ओजोन परत ये वाला टॉपिक चल रहा है, इसीलिए सब क्वेश्चन ओजोन परत पर आधारित चल रहा है और लास्ट में फिर हरित ग्रह प्रभाव पर आएगा। तो ये संगठन, आवश्यकता, उपयोगिता, ये सब गुण, ये सब वायु के अंतर्गत ही टॉपिक थे। तो आंसर यहाँ पर बी वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? नॉट, डॉब्सन, पॉज या मैक्सवेल? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी।
अच्छा प्रश्न पूछ लिया जाता है कि ओजोन परत की जो मोटाई है उसको नापने वाली इकाई क्या होती है, तो आपका आंसर कौन सा सही हो जाएगा? आपका डॉब्सन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, डॉब्सन इकाई जो है वो होती है। अगला देखते हैं तेरह नंबर प्रश्न कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्नलिखित में से किसके रक्षण से संबंधित है? हरित ग्रह गैसें, अम्लीय वर्षा, ओजोन परत या फिर संकटग्रस्त प्रजाति। बताइए इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो बताना है आपको कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इनमें से किसके रक्षण से जो है वो संबंधित है। आसान सा प्रश्न है, पूछा बहुत जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। उत्तर की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि ओजोन जो परत है उसके रक्षण से संबंधित है, सी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। और ये एक वैश्विक समझौता था 1987 की अगर बात करें तो उसमें मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुए थे, पर 1989 में इसी के जस्ट दो साल बाद इसे जो है वो लागू किया गया था। तो 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुए और 1989 में लागू हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। उद्देश्य ये रखा गया था कि जो ओजोन परत को नुकसान पहुंचाते हैं ना, वो रासायनिक पदार्थ को वातावरण से जो है वो कम किया जाए, ये मेन उद्देश्य जो है वो रखा गया था। साथ ही साथ जो रासायनिक पदार्थ हैं जो नुकसान पहुंचा रहे हैं उनके उत्पादन में, उनके उपभोग दोनों में ही जो है वो कमी जो है वो लाई जाए। साथ ही साथ इसमें यह भी लक्ष्य रखा गया था, दो टाइप के कंट्री आते हैं, एक विकसित देश, एक विकासशील। विकसित मतलब जो ऑलरेडी डेवलप्ड हो चुके हैं, विकासशील जो अभी प्रक्रिया में, जैसे भारत एक विकासशील देश है। तो इसमें यह लक्ष्य रखा गया था कि सन 2000 तक जो विकसित देश है उनको सीएफसी यानी कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है उसका उत्पादन और उसका उपयोग पूरी तरीके से प्रतिबिंबित प्रतिबंधित जो है वो यानी कि उस पर रोक लगाई जाए, तो वो जो है वो मेन लक्ष्य रखा गया था। पर अगर बात करें विकासशील देशों की तो उनके लिए लक्ष्य 2010 तक रखा गया था कि सीएफसी का उत्पादन उपभोग पूरी तरीके से जो है वो प्रतिबंधित जो है वो करना एक लक्ष्य के तौर पर। अगला देखते हैं चौदह नंबर प्रश्न, ओजोन परत पृथ्वी को किससे जो है वो बचाता है? आसान सा प्रश्न है, बताइए इन चार ऑप्शन में कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आप कहेंगे विकिरण वर्ड यहाँ से पकड़िए, अंतरिक्षीय और अन्य विकिरण या फिर पराबैंगनी किरणें, इस टाइप से भी कह सकते हैं, इन्हीं से जो है वो बचाता है। पंद्रह नंबर प्रश्न आपका हरित ग्रह प्रभाव, तो हमारा लास्ट टॉपिक था उस पर आधारित जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। तो पंद्रह से लेकर तीस तक अब सब प्रश्न इसी टॉपिक पर हैं। प्रश्न आपका है, वायुमंडल में उपस्थित गैसें जो कि पौधा घर प्रभाव का कारण है, वो इनमें से कौन सी जो है वो है? बताइए ऑप्शन ए बी सी डी में से कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो आपका पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, यानी कि मीथेन, जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी वायुमंडल में उपस्थित गैसें हैं जो पौधा घर प्रभाव, जिसे हम ग्रीन हाउस प्रभाव के नाम से भी जो है वो जानते हैं। तो उस डायरेक्ट यही पूछा था, इसमें थोड़ा सा और ज्यादा शुद्ध हिंदी कर दी गई है। वैसे यही पूछा था कि ग्रीन हाउस जो प्रभाव इफेक्ट है उसके लिए कौन कौन सी गैसें जो है वो उत्तरदायी हैं। ये जो ऑप्शन दे रखा है ये आपका सही होगा। सोलह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस पौधा घर प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? CO2, CO, O2 या NO2, कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है आपको बताना है। ऊपर वाले प्रश्न में ही देखा, वही ऑप्शन दे रखा है, बस वहां CO2 दे रखा था, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड, सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका अठारह प्रश्न आपका है कि पौधे घर गैस या हरित गृह गैस इनमें से कौन सी जो है वो नहीं है? SO2, CFC, CH4, N2O, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। हरित गृह गैस कौन सी इनमें से नहीं है? आंसर की बात करते हैं तो आपका तो आंसर आपका पहला ही वाला यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि SO2 आपका जो है वो सही हो जाएगा। कौन सी एक पौधे घर गैस नहीं है तो SO2 जो है वो नहीं है। उन्नीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि ग्रीन हाउस गैसें जो है उनके द्वारा ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी कारण जो है वो क्या है? कृषि है, वनों की कटाई है, ऊर्जा है या फिर उद्योग है? ग्रीन हाउस गैसों द्वारा ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी इनमें से क्या है? आंसर की बात करते हैं तो आपका उद्योग जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यही सबसे मेन इफेक्ट डालता है अगर बात करें ग्लोबल वार्मिंग के लिए, इन ऑप्शन के कंपैरिजन में अगर बात की जाए तो। बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का उपाय जो है वो नहीं होता है? जीवाश्म ईंधन का कम उपयोग, वनीकरण, सौर और पवन ऊर्जा का अधिक उपयोग, खाना पकाने के ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग करना। तो आपको बताना है ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का इनमें से कौन सा उपाय जो है वो नहीं होता है। आंसर की बात करते हैं तो चौथा वाला ऑप्शन यहाँ पर सही कह रहा है, यानी कि ये उपाय नहीं है कि खाना पकाने के रूप में आप ईंधन के रूप में लकड़ी का यूज करें, तो ये तो और प्रदूषण फैलाएगा ही, तो ये ग्लोबल वार्मिंग से निपटाएगा कैसे? तो आपका यही वाला ऑप्शन उपाय नहीं है। इक्कीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है निम्नलिखित में से किसे ग्रीन हाउस गैसों में शामिल नहीं किया जा सकता? बताइए इन चार ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो nitrous oxide, carbon dioxide, methane या फास्फाइन, तो कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो फास्फाइन ये किसी भी प्रकार से ग्रीन हाउस गैसों में शामिल नहीं है, बाकी सभी आपकी आती हैं। इसकी ट्रिक भी होती है, मैंने शायद आपको पहले बताई है, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैसें, ये आपकी ट्रिक होती है।
और ग्रीन हाउस गैसें। तो यहाँ पर जो मीना का मी है इससे मीथेन हो जाती है, ना जो है इससे नाइट्रस ऑक्साइड, का जो है इससे कार्बन डाइऑक्साइड, जलवा से जलवाष्प हो जाता है और ये सभी चारों ग्रीन हाउस गैसों में आ जाती हैं। तो छोटी सी ट्रिक है, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैसें, ये सभी याद रखिएगा। अच्छा, मीना का जलवा और करके यहाँ लगता है ना, और, तो और का जो औ है ना इससे ओजोन होता है, तो ओजोन भी आपकी इसी में आती है क्योंकि अभी ऊपर एक प्रश्न आया था वहां पर आपने देखा भी था। तो मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैस छोटी सी ट्रिक है। बाईस नंबर प्रश्न है आपका कि एक ग्रीन हाउस गैस कोई भी ऐसा गैसीय मिश्रण होता है जो किसके लिए सक्षम होता है? बताइए। समान रूप से दृश्य और अवरक्त, अवरक्त जो है उसकी तुलना में अधिक दृश्य विकिरण, दृश्य की तुलना में अधिक अवरक्त विकिरण, या फिर ना दृश्य और ना ही अवरक्त विकिरण। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं चारों ऑप्शन में, तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा कि एक ग्रीन हाउस गैस कोई भी ऐसा गैसीय मिश्रण होता है जो ना दृश्य और ना ही अवरक्त विकिरण के लिए सक्षम होता है, तो ये वाला आपका ऑप्शन सही होगा। तेईस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। पहला कह रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग और जो जलवायु परिवर्तन है वो दो अलग-अलग मुद्दे हैं। दूसरा कह रहा है ग्लोबल जो वार्मिंग है उससे पूरे वर्ष के दौरान ग्लेशियर में बनने वाली बर्फ कम हो जाएगी, कम होने का मतलब वही है कि पिघलना। तीसरा कह रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण समुद्र का जल स्तर कम हो सकता है, तो ये तो नहीं होगा। ग्लोबल वार्मिंग के कारण रेगिस्तान कम, बिल्कुल नहीं, ए वाला भी नहीं, बी वाला आपका ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। ग्लोबल वार्मिंग से क्या हो रहा है, ग्लेशियर पिघल रहे हैं, बर्फ कम हो जाएगी, यही आपका बी वाला सही है। अगला प्रश्न चौबीस नंबर कह रहा है हरित ग्रह प्रभाव का अर्थ जो है वो क्या होगा। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना, बिल्कुल सही। बढ़े हुए तापमान में सब्जी और फूलों का उत्पादन, तो ये यहाँ पर अर्थ पूछा गया ना, तो ये आपके ना ऑप्शन कट जाएंगे। शीशे के मकानों में खाद्य फसलों का उत्पादन, ये अर्थ नहीं है इसका, तो आपका ए वाला ही ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा कि वायुमंडल में ग्रीन हाउस जो गैसें हैं उनके घनीकरण के कारण वायुमंडल के टेम्परेचर यानी कि तापमान का बढ़ना। पच्चीस नंबर प्रश्न है, बताना है आपको निम्नलिखित गैसों में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। वही प्रश्न है आपका बार बार, तो बस ऑप्शन बदले जा रहे हैं। बताइए C O two, C H four, N O two, O two में से कौन सा सही होगा, कौन सी जो है आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। आंसर की बात करते हैं तो आपका ओ टू आपका सही हो जाएगा जो कि ग्रीन हाउस गैस नहीं है। छब्बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पदार्थ सार्वत्रिक तापन उत्पन्न करने में योगदान नहीं करता है। चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा सही होगा, कौन योगदान नहीं करता है। आंसर की बात करते हैं तो पहला ही ऑप्शन आपका सही होगा, सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये आपका जो है सर्वाधिक तापन उत्पन्न करने में योगदान नहीं करता है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है आपका कि carbon dioxide CO two, nitrous oxide N two O, chlorofluorocarbon CFC और जो मीथेन है सी एच फोर, इन गैसों का ग्लोबल वार्मिंग के प्रति आपेक्षिक योगदान जो है वो किस क्रम में है, ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो इसमें से कौन सा क्रम होगा ये आपको जो है वो बताना है। चारों यहाँ पर अपन नाम ले रखे हैं, गैसों का जो ग्लोबल वार्मिंग है उसके प्रति अपेक्षित योगदान क्या होगा। आंसर की बात करते हैं तो सी वाला आपका सही होगा, सबसे पहले CO2, फिर ग्रेटर देन का साइन, फिर CH4, फिर N2O, फिर CFC, इस टाइप से आपका जो है वो होगा। 28 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज्यादा जिम्मेदार है? चार ऑप्शन है, nitrogen, methane, carbon dioxide, carbon monoxide. Total तीस ही तक प्रश्न है आपके, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। लास्ट में एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। तो कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग जो है उसके लिए ज्यादा जिम्मेदार है? आंसर की बात करते हैं, इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सही हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन जो कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात की जाए। 29 प्रश्न कह रहा है कि धान के खेतों से उत्पन्न होने वाली गैस जो कि भूमंडलीय तापक्रम वृद्धि से संबंध है वो कौन सी है? क्लोरीन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या हाइड्रोजन सल्फाइड। बताइए, ये बहुत पूछा जाता है प्रश्न, धान के खेतों से उत्पन्न होने वाली गैस, तो इतना पर्टिकुलर पॉइंट पूछा जाता है। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा, क्लोरीन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या हाइड्रोजन सल्फाइड। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो मीथेन आपका जो है वो बिल्कुल सही होगा, मीथेन आपका सही हो जाएगा, याद रखिएगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक नए प्रश्न पूछते हैं। वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाइएगा ताकि इसी प्रकार डेली अच्छे अच्छे प्रश्न आपको प्रैक्टिस करने को मिलते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल से जो ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। देखते हैं हमारा तीस नंबर प्रश्न कि निम्न जो ग्रीन हाउस गैस है उसमें ऐसी कौन सी है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फियर जो है उसमें ओजोन प्रदूषण नहीं होता? मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड या फिर जलवाष्प। बताना है आपका कि इन चारों में कौन सी ऐसी गैस है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फियर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता, कौन सा सही होगा? तो कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो सही हो जाएगा, जिसके द्वारा ट्रोपोस्फियर जो है इसमें आपका जो प्रदूषण है, ओजोन प्रदूषण है, वो जो है वो नहीं होता है। ट्रोपोस्फियर जो है इसमें ओजोन प्रदूषण के लिए कौन कौन सी ग्रीन हाउस गैसें होती हैं? तो जलवाष्प आपका इसका परसेंटेज लगभग 36 से बहत्तर परसेंट के बीच रहता है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसका 9 से 26 परसेंट के बीच रहता है। मीथेन का 4 से 9 परसेंट और जो ओजोन है उसका 3 से 7 परसेंट। इसके साथ साथ जो नाइट्रस ऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इन सब का भी थोड़ा बहुत रहता है, पर कार्बन मोनोऑक्साइड का नहीं होता है। सभी प्रश्न हमारे समाप्त हुए। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है कि जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया?
चार ऑप्शन है, ए ऑप्शन है 1990, बी ऑप्शन है 1974, सी ऑप्शन है 1981 और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बताइए इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? तो सी ऑप्शन 1981, डी इनमें से कोई नहीं। ये जो चार ऑप्शन है बताना है आपको जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था। सभी लोग अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके जो है वो बताइएगा। ऑप्शन ए बी सी डी में से कौन सा सही होगा। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है ना, उसमें हम इस जो प्रश्न है उसके आंसर की बात जो है वो करेंगे। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं। आज वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।